हलो दोस्तो स्वागत है आप से भी का आपके अपने चनल ऑल्लेन अश्टडी में दोस्तो अजम बिहार दरोगा का मोडल प्रैक्टिस सेट नमर टू का वीडियो करेंगे दोस्तो अगर आप इस सेशन में फाहली बार जुड़े है किजिए और सूचियों के नीचे कूटो का उप्योग कर साही उत्तर चुनिए दोस्तो आपका पेनेटियुला का सहिए आपका समुदरी पीछ से है, पेनेट यूला का समद्ध किसे है, समुदरी पीछ से है, और दोस्त आपका गोरगोनिया गोरगोनिया जो है, समुदरी पीछ से समद्ध है, और मैंडरीना जो है, मैंडरीना जो है, आपका ब्रेन कोरल से समद्ध है, जब की एडमासिया जो है, स समुन्दरी एनीमोन की तरह एनीमोन से संबधीत newer question कर यह रबते हैं अगला जो कोशन है कि सफर Jackson's उन्हीन कई सम्स्टेन कर बरते हैं 1743 के रेजुलेटिं अधिनियम पहला कदम था जिसने की भारत में इस्ट नियंडिया कमपनी के कारियों को नियमित नियंतरित करने की दिशा में विरिटी सरकार दोरा उठाया गया पहला कदम था तो आपका ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर बी जो है बिलकुल सही है अगले कोशन कर बढ़ते हैं कि भारत के परस्ताबना भारत के संविधान की परस्ताबना भारत के संवि राज होना चाहिए तो दोस्तों आपका जो केबल हुआ न और दू जो है कि बारत के संविदान की जो प्रास्थापना जो 26 नंबर उन्हें सोंचास को अंगिकरेद की गई थी मुलता भारत का जो बरनन होना चाहिए परवुत्य संपन होना चाहिए संपन गनराज के कविता में धर्म निर्पेक्च के स्वर का जो समवेश करने वाला पहला कविता आपका दोस्तों कुली कुतूपसा जो था वो कविता में धर्म निर्पेक्चता के स्वर का समवेश करने वाला पहला कविता तो आपका उप्शन कुली कुतूपसा अप्शन नमर टू जो है बिलकुल सही है, next question के रवरते हैं कि सड़के बनाई जा रही है, translate करना इसका सड़के बनाई ज़ो है, जाती है, तो दोस्तो roads are built, यानि कि सड़के बनाई जाती है, तो आपका option number two जो है, बिलकुल सही है, अगले question के रवरते हैं कि निमलिकित में कौन सी संख्या सबसे बढ़ में जो है, कूल कितने राम सर अस्तल है, बरतमान में भारत में कूल कितने राम सर अस्तल है, तो दोस्तो आपका जो इस question का अंसर आप लोग कोमेंट में जरूर दीजेगा, तो दोस्तो बरतमान में भारत में जो है, कूल जो है, 75 राम सर जो है, आपका अस्तल है, तो आपका गोवा में दोस्तों है हाली में चर्चा में रहा महदेई वानेजी अबारन जो है आपका गोवा में स्तीत है next question को बढ़ते हैं अगला जो कोशन है के निम लिखित में से या निम में से सही कोड को चुनिया जो अर्दसूतरी विभाजन के प्रोफेज अवस्ता को सही करम में परदरसीद करते हैं तो सबसे पहले उसके बाद प्यक्तिदक करते हैं तो सबसे के अप्सित करते हैंестно लिप्ते अंपको पाख 벮żej हो तो आपका ब्यच्छन बीचन बढ़ते हैं कि विचुप में ब्रतिक्त फरुलि खेंड सीथ अधी होते हैं उसे क्या कहते हैं कि विशु बजार में जिसकी देश की मुद्रा क्या पूर्ति की अपेक्छा जो है सबसे अधीक होते हैं उसे दोस्तों आपको दूरलब मुद्रा कहते हैं सबसे अधीक होता है अगले कोर्शन के अबढ़ते हैं कि निमलिकित कतनों पर विचार किजिए निमलिकित कतनों पर विचार किजिए कि दोलन के दोरन जब गोला चरम इस्तिती पर पहुछता है तो उसकी गती वरम तोरन क्या होता है दोनों सुन्य हो जाते है और जब गोला मादिक अस्थन से गुजरता है तो तौरन भी उनका क्या हो जाता है सुन्य हो जाता है तो आपका option number 2 जो है दोलन के दौरन जब गोला चरम इस्तिती पर पहुंचता है तो उसका जो गती और त्वरन होता है, क्या हो जाता है, सुनी हो जाता है, और जब गोला मद्य अस्तान से गुजरता है, उस समय भी त्वरन क्या हो जाता है, सुनी हो जाता है, तो आपका option number 2 जो है, बिल्कुल सही है, अगले question कर वरते हैं, कि निमलिखित में, निमलिखित मे आपका कोशन कर दोस्तों, और दिये गए इस संख्या का चैन करें, जो परशर नवाचक चिन के अस्तान पर आ सकती है, तो दोस्तों, आपको जो आपका जो है, इस चोदरther 2, भागा देना 42 में तो 3 हो जाएगा 8 से भागा देना 6 फिर 3 इंटू 6 करेंगे तो आपका 18 यहां पे बीच में आया उसी तरह दोस्त आपको 17 से भागा देना 3 हो जाएगा उसके बाद 8 से भागा देना 7 और 7 गुना 3 अगर करते हैं तो आपका option number 21 जो है आपका option A जो है बरी का समनार्थी नहिका आपका option B बिलकुल सही है next question को रबढ़ते है उत्वतर मुगल हमें किसके भी सहए में कहा गया ऐकि उसका जो प्रस्तान है समराज में निश्टा और सधर्गों के पलायन का पर्तिकता तो आपका option A जो है बिलकुल सही है अगले कोशन के और वरते हैं कि नई संसद भवन में कूल सीटों की संक्यां जो है वो कितना है तो दोस्तों नई संसद भवन में कूल सीटों की संक्यां जो है वो आपका 1272 जो है नई संसद भवन में कूल सीटों की संक्यां 1272 है तो आपका option D जो है correct है अगले कोशन करवरते हैं कि 95 आउसकर आवार्ड में किस फिल्म को सौंग को बेस्ट ओरिजिनल सौंग के रूप में चुना गया है तो 95 आउसकर आवार्ड में किस फिल्म के सौंग को बेस्ट ओरिजिनल सौंग के रूप में चुना गया है तो दोस्तो आपका जो ट्रीपल आ बढ़ेंखिछ जब परखी केरन सगन मादियम से बिनते गर चाल बिरल माधियम में परवेश करें तो दोस्तो इसकी चाल बढ़ जाती है और यह अभिलम से क्या होते है दूर अभिलम से दूर जाती है अब अगले कोशन कर वरते हैं अगला जो कोशन है निमलीकित में कौन सा जोड़ा आपका सही सुमेलित नहीं है तो दोस्तो आर्टिकल 16 के परशा नहीं कहा गया है तो आपका ऑप्शन डी जो है यह आपका सुमेलित नहीं है नेक्स्ट कोशन कर वरते हैं निमलीकित में से कौन सा कथन आपका सत्य नहीं है निमलीकित में कौन सा कथन आपका सत्य नहीं है तो संगाई जिसे डासिंग डियर भी का जाता मुखेता प निहारिका परिकल्पना का नमर बी बिल्कुल सही है नेक्स्ट कोशन के रबरते हैं अगला जो कोशन है कि कोशिका के किज्ड चिंक हंग में DNA मौजद होता है कोशिका के किस कोशी कंग में DNA मौझूद होता है तो आपका हरित लबक, केंद्रक, सुत्रिकनिका में आपका DNA मौझूद होता है कोशिका के किस कोशी कंग में DNA मौझूद होता है तो आपका हरीत लबक, केंडरक और सुत्र कनिका में जो दोस्तो आपका DNA मौज़ूद है कि अर्थ विबस्ता के छेतर में कौन सा उद्योग जो है कोर सेक्टर के अंतरगत नहीं आता है तो दोस्तो आपका जो एल्मुनियम है, एल्मुनियम जो आपका उप्शन में दिया हुआ है वो दोस्तो आपका कोर सेक्टर के अंतरगत एल्मुनियम जो है आपका नहीं आता है माता के दूध आसू एवमलार में माता के दूध पस्थित होते हैं अहरार अंदोलन के संबन्त में कौन सा कतन आपका सत्य है अहरार अंदोलन जो वाता उस समें कौन सा कतन आपका समय सत्य है तो दोस्तों जो आप अप लिखित कतनों पर विचार किजिए कि पर्थम पर्थम आगल मराठा यूद के संदर में लिखित कतनों पर विचार किजिए तो यह यूद जो है 1775 से 1772 इसमे तक चली था चला था और यूद का समापन जो है सालावाई की संदिक से समफ्त हुआ और संदियु प्रहंत अंग्र संदिक से समाप्त हुआ संदि उप्रहंत अंग्रेज जो है 20 बरसों के लिए मनाठों की ओर से निशित हो गये तो आपका ओप्षन फर्स्ट सकेंड और थ्री जो है बिलकुल सही है अगले कोशन कर भरते हैं कि इस्ट द्वारा इस्ट द्वारा गुलकोज का किनवन से उत् उत्पाद जो होता है वो क्या होता है एथनोल और कार्बन डॉक्साइट प्राप्त होता है इस्ट द्वारा गुलकोज का किनवन से उत्पाद जो हता है एथनोल और कार्बन डॉक्साइट प्राप्त होता है नेक्स्ट कोशन कर वरते हैं कि दूर उपसर्ग से बना निमलि सही है अगले कोशन कर वरते हैं कि पुरूस हाओ की भी सुकप 2020 का बिजेता आपका कौन सा देश है तो आपका ओप्शन बी जो है करेक्ट है अगले कोशन कर वरते हैं कि हाली में जारी फोर्चियून गलोवर पॉर्चियून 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 गलोवर पॉर्चि अगले कोशन के और अगला जो कोशन है निमलिकीत पदों में निमलिकीत में से कौन सा युगम आपका सुमेलित नहीं है तो दोस्तों माउन्ट टिटला आपका फिनलेंड में अबस्तित नहीं है माउंट टिटलिस जो है वो आपका फिनलेंड में अबस्तित नहीं है जबकि जागरोज जो है इरान में है एपे नाइन जो है इटली में और डेंक सबर्ग जो है वो आपका दक्चिनप्रिका में है तो इस तरह माउंट टिटल जो आपका फिल्लेंड में अपस्तित नहीं है अगले कोशन की बढ़ते हैं अगला जो कोशन है निम्लिकित में कौन सा दुईप जो है छेतrफल में सबसे बड़ा है तो दोस्तो आपका नियू intrins की दुईप जो है छेतर फल में सबसे बड़ा है तो आपका option new गीनी जो है बिलकुल सही है अगले question के रवड़ते है निम्ण में से कौन सा जो है cool एक बीच पत्री का निम्लिकित में कौन सा जो है cool एक बीच पत्री का तो आपका for ac और mu jc जो है ये जो है cool है एक बिच पत्री का है तो आपका option number B जो है बिल्कुल correct है अगले question के रवरते हैं स्वादेशी आंदोलन के दोरान स्वादेशी आंदोलन के दोरान जो है बिविन्स अस्थानो एवा मुहा की नित्रित करताओं के सम्मन में नीचे दी गए सुचियों को आपस में मिलाईए तो दोस्तो स्यद हैदर राजा जो थे वो कहां के थे स्यद हैदर राजा जो थे वो दिल्ली के निवासी थे और चिदंबरम पिल्ले जो थे वो मदरास के निवासी थे लाला लाजपत राई जो थे वो पनजाब के थे हरी सर्बुत्तम राउं जो थे वो अनिपरदेश थे तो स्वदेशी आंदोलन के दुरॉण जो है स्यत हरा है इधर रोज राजा था वो दिल्ली का निवासी था चिदम्रम पिल्य जो था मदराज का था और लाला राजपत राय जो था पंजाब का था हरी सर्बुत्तम राज था वो आपका और परदेश का निबासी था अगले कोशन कर बढ़ते हैं कि लाला लाजपत राय के संबंद में लाला राजपत जो की पंजाब के निबासी थे ल 3 нрав Live पत्ma पिए पारोओं के गठन नीटी के पक्च में नहीं ते लेकिन बाद में उगांधी के पक्च में वह गए ते अगले कोशन के उयर बढ़ते हैं चोछन निमलीकित में और चाक्तन सब्सक्रेंश Fest맛 में आपका सγय है तो किसी तत में एक ही परकार के कन होते हैं किसी तत के कन परमानों या अनू हो सकते हैं सोडियम, हैड्रोजन, चांदी और आधी तत्वों के कुछ उधारान जैसे आपका उप्यूक सभी किसी तत में एक ही परकार के कन होते हैं किसी तत के कन या परमनू या अनू कहलाते है सोडियम, हाइडोजन, चांदी, आदी तत्वों के कुछ क्या है उदा रहेने तो आपका option D जो है बिल्कुल सही है अगले question के उरबलते है ओ विश्वास प्रस्ताव लोने के लिए विश्वास प्रस्ताव लोने के लिए लोगसवा के कम से कम कितने सदस्यों के समर्थन की जरूरत पड़ती है अगर आप विश्वास प्रस्ताव लोने के लिए लोगसवा के कम से कम कितने सदस्यों के समर्थन की जरूरत होती है तो 50 सदस्यों की कम से कम क्या होती है समर्थन सदस्यों के समर्थन की जरूरत होती है तो आपका option option C जो है बिल्कुल correct है अगले question के रवड़ते हैं अगला जो question है निमलिखित कत्नों पर बीचार किजिए तो डोवेरा इनर ने बताया कि त्रीक के तीनों तत्वों को उनके परमानो द्रब्मन के अरोही करम में रखने पर बीच बाले तत्वों का परमानो द्रब्मन अन्य दो तत्वों के परमानो द्रब्मन का लगभग क्या होता है अउसात होता है तो आपका option A जो है कि डौवेरा इनर ने बताया कि तरीक के तीनों तत्वों को उनके परमानो द्रब्मन के अगर अब रोही करम में रखते हैं तो बीच बाले तत्व का जो परमानो द्रब्मन होगा अने दो तत्वों के परमानो द्रब्मन का क्या होता है लगभग आउसात ह होता है तो आपका option A जो है बिल्कुल सही है अगले कोशन के रवरते हैं बर्स 2022 में बर्स 2022 का मेजर ध्यान चंद्र खेल रतन पुरुषकार किसको दिया गया है बर्स 2022 का मेजर ध्यान चंद्र खेल रतन पुरुषकार किसको मिला है तो सरत कमल को मिला है मेजर ध्यान चंद् का option D जो है बिल्कुल सही है नेक्स्ट कोशन के रबरते हैं निमलिकीत में से कहां पर पहला बेस्विक बोद सीकर सम्मिलन का आउजन किया गया था निमलिकीत में कहां पर पहला बैस्विक बोद सीकर सम्मिलन का आउजन किया गया था तो दोस्तों आपका बैस्वीक बैस्वीक बोध सीकर सम्मिलन जो है नई दिल्ली में आउजन किया गया था तो आपका ओप्षण ये जो है अप्षण नमबर ए जो है करेक्ट है अगले कोशन कर बढ़ते हैं अगला जो कोशन है कि सूची वन को सूची टू से मिलाना है सलजम में जो वाटर को रो निक्रोसिस जो रोग होता है बोरोन के कारण होता है बोरोन के कारण आपका ओम में अंत्रिक निक्रोसिस रोग होता है और निम्बू में निम्बू में जो लिटिल लीप रोग होता है वो दोस्तों आपका कॉपर के कारण होता है टमटर का बलास्मम एंड रोट रोग जो ह केल्सियम के कारण होता है तो इस तरह से आपको मिलान कर लेना है कि सलजम में वाटर कोर रोग जो है मेगनिस के कारण होता है आम में अंत्रिक निक्रोसिस जो रोग होता है और बोरोन के कारण होता है निम्बु में लिटील लिप रोग जो होता है कौपर के कारण होता है टमा में कौन सा योग सौमेलित नहीं है तो दोस्तों आपका हुआ हम ढल्स नहीं है लेकिन आपका मिस्ट्रल जो है वो आपका आश्चलिया में नहीं है तो आपका उप्शन सी जो है ये जो यूगम जो है सुमेलित नहीं है अगले कोशन कर वरते हैं अगला जो कोशन है कि ओबरनक रंग ओबरनक रंग योजना में किस रंग संयोजन का इस्तिमाल किया जाता है ओबरन तक में उसको इस्तमाल किया जाता है अगले कोशन कर वरते हैं अगला जो कोशन है कि संग्य अपराद में पुलीस अधिकारी क्या करते हैं संग्य अपराद में पुलीस जो अधिकारी जो है आरूपी को आरूपी को वारंट के बीना गर गिरिपतार जो है कर सकता है कि संदे के अपराद में जो पुलिस अधिकारी होता है आरूपी को वारंड के बिना गिरिपतार भी कर सकता है और उसे तीन में तक उसको जेल में रख सकता है अगले कोशन के वर्बरते है आत्मातिया के लिए उक्साने के अपराद का जो आएस है आईपीसी की किस धारा के अंतगत उल्ले क्या गिया है आत्मातिया के लिए उक्साने के अपरात का जो आशा है IPC किस धरा के अंतिकत उल्ले क्या गया है तो धरा 306 के ताथ जो है IPC की धरा है आत्मातिया को उक्साने के लिए अपरात का जो आशा है धरा 306 के दोरा उल्ले क्या गया है अगले question कर वरते है कि राष्ट्य ग्यान आयोग, NKC का गठन डो रोला है, किस बर्स में हुआ था, राष्ट्य ग्यान आयोग, NKC का गठन रोला है, 2025 में हुआ था, नेक्स्ट question कर वरते है, यानि कि exercise जो है किस प्रकार सायक हो सकता है तो शरीर का जो संक्रमन से बचने के लिए शरीर के तापमान को बढ़ा कर बेक्टरिया को बढ़ने से क्या करता है रोकता है और मांसपेशी छमता को बढ़ाता है ताकि बेक्टरिया से लड़ा जा सके और बेयाम जो हता है फेपड औरंस्पेसी चंपता को बलाता ताकि बेक्टरिया से लगा जा सके और बैयाम जो हता है फेपड़ों से बेक्टरिया को क्या कर जाता है बाहर निकाला जा सकता है तो केबल आपका केबल दोस्तों आपका जो है A,C,D जो है वो बिल्कुल सही है अप सॉरी दोस्तों, आपका खेवल ACD तो दोस्तों आपका A, C न eco Bayam तना हर्मन के सरॉओ को क्या करता है, कम करता है Bayam तना हर्मन के सरॉओ को कम करता है आपका B month spacy चमता को बलाता है ताक बेक्ट्यूरिया से लड जाए यह आपका option में नहीं है शरीर को संक्रवन से बचाने के लिए शरीर के तापमान को बढ़ा कर भेक्टरिया को बढ़ने से रुखता है बैयाम फेपलों से भेक्टरिया को बहार निकाल सकता है और बैयाम जो होता है हमारे तनाव हर्मोन के स्राओं को क्या कर देता है कम कर देता है तो आपका option A जो है बिलकुल सही है अगले question कर वरते हैं कि अधिगम अधिगम का जो प्राकृतिक अंतरन होता है अधिगम का जो प्राकृतिक अंतरन क्या है अधिगम का अधिगम का जो प्राकृतिक अंतरन है वो क्या है तो अधिगाम का प्राकृतिक अंत्रन नभीन समस्या के समिधान में पुर्व ग्यान के कुछ भाग का समन ग्यान के रुप में परियोक्त होना है अगले कोशन करवरते हैं सत्य सोधक समाज की अस्तापना किषने की थी सत्य सोधक समाज की जो अस्तापना है वो आपका जियोतिवा फुलेने की आता सत्य सोधक समाज की अस्तापना जियोतिवा फुलेने की आता अगले कोशन के रुबरते हैं अगला जो कोशन है आपका दोस्तों मिसिंग नमबर है ये दोस्तों आप लोग ग्याद कर लिले कोशन के रुबरते हैं अगला जो कोशन है निमलिकित कतनों में से कौन सा कतन जो है भारत के बारे में सही नहीं है तो संपुन भारत का जो अक्छ भारत का जो बिस्तार होता है वो उस्ण और उपोस्ण दोलों कटी बंदों में होता है यह आपका option नहीं है जब कि छेत्रफल की दिरिष्टी से भारत जो है अर्जेटीना से छोटा है जब कि भारत में सरपर्थम सुर्योदय जो हता है आपका असमराज में होता है तो दोस्त प्रफल की दिरिष्टी से भारत जो है और जेटिना से छोटा है ये भी बिल्कुल गलत है बलकि भारत का जो बिस्तार होता है भारत का जो बिस्तार है वो उस्न और उपोस्न दोनों कटी बंदों में होता है तो आपका option ये जो है दो नंबर बिल्कुल सही है बलकि एक तीन च यह भारत के कथन के बारे में आपका एक तीन चार जो है वह आपका भारत के कथन के बारे में यह सही नहीं है अगले कोशन कर वरते हैं अगला जो कोशन है निमलिखित में कौन से बेग्यानिक निमलिखित में से कौन से बेग्यानिक ने लेमार्क बाद का खंडन करने के लिए चुहे कि पूच पर परियोग करने के लिए पूच को 21 बार काटा था निमलिकित में कौन से बिग्यानिक थे ऐसे जो कि लेमार कवाद का खंडन करने के लिए चुहे कि पूच पर परियोग करने के लिए पूच को 21 बार काटा था तो दोस्तो वो बेग्यान एक था वाई समान जिसने की चुहे की पूच को परियोग करने के लिए 21 बार उसके चुहे के पूच को कटा था तो दोस्तो आपका वाई समान ऐसा बेग्यान एक था अगले कोशन को बरते हैं अगला जो कोशन है कि किसी सरेनी परिपत में एक बैटरी को एक परती रोधग के साथ एक अर्धचालक युकती का अगर संयो जन किया गया है पाये जाता की परिपत में धारा परवाइत हो रही है यदि बैटरी की दूरुपता को उतकरमित कर दिया तो धारा सुन हो जाती है यह उक्ति कौन सी हो सकती है तो जो दोस्तो आपका option है यह जो उक्ति हो सकती है यह दोस्तो आपका PN संदी उक्ति हो सकता है तो आपका option D जो है correct है अगले question कर वरते हैं कि संभिधान के किस अनुचेत के तहाद कि संभिधान के किस अनुचेत के तहा तो ऐसा दोस्तों आपका आर्टिकल 240 में किया गया है अगले कूशन कर वरते हैं कि निमलिकी धात्वों में से निमलिकी धात्वों में किस धात्व का जो उप्योग है विद्धूत परकास यानि कि परकास विद्धूत सेलों के तंत्वों में किया जाता है जो परकास उर्जा धातों का परियोग क्या जाता है जो परकास उर्जा को किसमें उर्जा बिद्धोत उर्जा में प्रावर्तित करता है तो आपका उप्षन यह बिल्कोल सही है अगले कोर्शन कर बढ़ते हैं निमलिखित यूगमों को आपको जो है समय लिद करना है निमलिखित यूगमों को स आने थे मारसले जी और ओलंप दो जो गूज थे ओलंप दो गूज थे ओलंप दो गूज थे ओपका की अधिकार जो है उनिस्व एकत 1791 में महिला अभम नागरिक अधिकार 1791 में महिला अभम नागरिक अधिकार गोष्ण पत्र त्यार करने वाले फ्रांस की राजनितिक महिला कौन थी वो लमप द गुष थी सत्री सोई कंबि महिला इवमनागरी गोश्चनपतर तियार करने वाली फ्रांस की राजनितिक महिला कौन थी वो आपका वो लंप धागूस थी जबकि आपका जो गिलतीन नहीं डो थे गही गिलो की दूरी गिलो टीन जो था जेकोवीन दल के सदस का जो पोशाग था बिना घुटने वाला उस वो दोस्तों आपका सोकुलाद कलाता है और मार्सले जो कलाता है कभी राजे डी लाइल द्वारा रचित देश बक्ती के तरहने थे मार्सले और ओलंप दगूज जो थे 1791 में महिला अभमनागरी का अधिका इस लिखा जाए इस वासा में मोख को किस परकार लिखा जाएगा तो दोस्तों आपको इस तरह से आपको लिख लेना है यह अलफावेट का जो है रिजनी का अलफावेटिकल रिजनी है तो दोस्तों आप मुझे उमीद है का आप यह जो कोशन बना लिजेगा अगले कोशन कर बढ़ते हैं अगला जो कोशन है सूची को मिलान कीजिए दोस्तो आपका option इसमें D भी है कि ECG ECG जो है वो आपका ECG जो है ECG और उसके बाद आपका 4 नमबर में आंक दिया है तो दोस्तो आपको इस तरह से मिलान करना है कि EOG का जो है EOG का जो है और ECG द्वारा हिर्दाई की ECG द्वारा हिर्दाई से संब्दित है और EMG जो है मांस्पेसी से संब्दित है जबकि आपका जो ECG का ECG जो है वो मस्तिक से संब्दित है तो दोस्तो आपको जो है इस तरह से मिलान करना है अगला जो कोशन है कि हाली में नीती आयोग द्वारा जारी स्वास्त सुचकंक रिपोर्ट के अनुसार बड़े राजियों में पर्थम अस्तान जो रहा है तो आपका केरल का रहा है अगले कोशन के रुबरते हैं कि हाली में किस राज केंदर सासित परदेश के बसोहली पेंटिंग को जी आई टेग मिला है तो आपका option B जो है option number B जो है बिलकुल सही है अगले कोशन के रुबरते हैं कि पेबरिन जो रोग होता है पेबरिन रोग रेसम के कीड़ों में पेबरिन नमक रोग होता है तो आपका option A जो है बिलकुल correct है अगले कोशन के रुबरते हैं कि संभिधान निर्मान हे तू संभिधान सबा की कुल कितने बैटके हुई थी कि संभिदान निर्मान में संभिदान सभा की कूल जो बैठक हुई थी वो दोस्तो आपका 11 बैठक हुई थी वो आपका 11 बैठक हुई थी अगले कोशन के उर्बरते हैं निम्ल में से भारत के किस भाग में समानयता परवाल दूइप पाय जाते हैं अगले कोशन कर बरते हैं कि बिहार राज में गंगा के किनारे इस्तित जीलों की संक्या कितनी है कि बिहार राज में गंगा के किनारे इस्तित जीलों की संक्या जो है वो आपका बारा जो है बिलकुल सही है अगले कोशन के उड़ते हैं यदि किसी भीन के अंस में अगर 50% की बिर्दी की जाए और उसके हर में अगर 28% की कमी की जाए तो भीन का जो है मानग 25 बटे 36 हो जाता है तो नया जो भीन होगा मूल भीन ग्याद कीजिए तो दोस्तों आपको PY Q रेना है और P में दोस्तों 28% की बिर्दी हो रहा है 50% अब बटे में आपको Q में 28% की कमी हो जाती है 100 में से 28% की कमी लेना उसके बाद आपका जो भीन हो जाता है तो दोस्तों आपको इस तरह से आप जो है सरल करने के बदा आपका जो मूल भीन हो जागा 1 by 5 होगा तो आपका option वह बिल्कुल सही है आ अगले कोशन को प्ड़े है निम्लिखीत कतनों पर भीचार करें आपका ना तो एक और ना ही दोशा है तो आपका आपका आप्छन दी जो बिलकुल सही है समाजिक नियाए तता समता के साथ आर्थिक विकास किस पंच बर्षी योजना का मुक्य उदेश है था तो आपका उप्षन । जो है। अगले चुशन किर वर्षी अगला जो कोशन है कि कारबन के संदर में निमलिकित कत्न में कौन सा आपका सही है तो प्रकृति में कारबन तत्व अनेक विवित भोतिक गुनों के साथ विवित रूपों में पाया जाता है तो आपका option जो है कि परकृती में जो कारवन तत्वा है अनेक विभीन बहुती गुनों के साथ विभीन रूपों में भी पा जाता है तो आपका option केबल एक वो बिल्कुल सही है अगले question कर बढ़ते हैं अगला जो कोशन है कि जेन धर्म के त्री रतनों में निमलिकित में कौन जो है आपका सामिल नहीं है तो दोस्तों जेन धर्म के त्री रतनों में आपका सम्यक सत्य जो है वो आपका सम्यक जो है सामिल नहीं है लेकिन आपका सम्यक दर्सन सामिल है सम्यक चरित्र सामिल है सम्यक ग्यान सम्मिल है लेकिन आपका जो सम्यक सत्य है ये जन्धर्म के त्री रत्नों में सम्यक सत्य जो है सामिल नहीं है अगले कोशन के रवरते है निमलिकित में से कौन सा असोक कालिन अभिलेग जो है खरोष्टी लिफी में निमलिकित में से कौन असोक कालिन अभिलेग जो है आपका ख्रोष्टी लिपी में तो दोस्तों आपका जो सहाबाजगरी जो है ये अभिलेक ख्रोष्टी लिपी में लिखा गया है सहाबाजगरी आपका ओप्षन नमबर 2 जो है सहबाजगरी जो है ये जो है सोख है ये कालीन अभिले खरोष्टी लीपी में है अगले कोशन के और बढ़ते हैं निमलिखीत में से कौन सी योगीक एक ही तत्व के विभीन उक्षिक्रन संक्या नहीं दरसाती है तो दोस्तो आपका F2-O3 जो है ये एक ही सी जो है बिल्कुल करेक्ट है अगले कोशन कर बढ़ते हैं कि बिहार के बिहार के किस जीला में निल गाय सोद संस्तान की अस्तापना की जाएगी तो आपका ऑप्शन बखसर जो है बिल्कुल सही है नेक्स्ट कोशन कर बढ़ते है निमलिकित में से किसने फ्रेंच ओपेन 2023 का महिला एकल किताब जीता है तो आपका ऑप्शन बिल्कुल सही है अगले कोशन कर बढ़ते है कि केंदर में अध्यक्ष या उपाध्यक्ष पद का उदवाब कब से हुआ था केंदर में अध्यक्ष या उपाध्यक्ष पद का उदवाब हुआ था वो भारत सरकार देनियां 1999 दोरा उदवाब हुआ था केंदर में जो अध्यक्च रूपा अध्यक्च पद का जो उद्वा हुआ था 12 सरकार दिनिया उन्हें 1929 के द्वारा इस पद का जो है उद्वा हुआ था तो आपका option ये जो है correct है next question के रबरते ह्यां निमन में कौन रसायनिक परदूसाय का है तो दोस्तों आपका जो है cadmium more mercury nickel आपका ये सब्सायनिक परदूसाय का जैट कोशन कोई बड़ते है, एन्ट त्रोपिकल कंभरजेंस जो इन्टे सी जेट जो एक निमन भायुदाव पेटी है तो किसका पेटी है तो दोस्तों पस्योई म धुरूबिया हवाओं के पेटी के मद जो है एक जो है इंटर इंटर टॉपिकल कब्रेंज है जो एक बायुदा पेटी है किसका पच्वाइबं दुरुबिया हवाओ के पेटी के मद में तो आपका ओप्शन डी जो है बिल्कुल सही है अगले कोशन कर बढ़ते हैं अगला जो कोशन है कि निम्द में से किस भु समता से क्या होते है बना जाता है तो आपका जिमर्षेन का ये कहना था तो आपका ओप्शन सी जो है करेक्ट है अगले कोशन कर बढ़ते हैं किसी बिदूत रोधी को निम्लिकित में से कौन अपसोसित कर सकता है किसी बिदूत रोधी को निम्लिकित में कौन आबेसित कर सकत है तो दोस्तों आपका जो इस्तिर विद्धुत है वो बिद्धुत रोधी को क्या कर सकता है अपने और आप बेसीत कर सकता है तो आपका option बी जो है वो बिलकुल सही है अगले question क्यों बढ़ते हैं अगला जो question है सहकारी समितियों के स्वेच्छिक गठन, स्वायत संचालन, लोकतांतरिक नीमन्त्रन तता वेवासायख परबंदन को बढ़ावा देना किस अनुछेद में बर्नीत है अनुछेद 43 का कोई में बर्नीत है तो आपका ओप्शन B बिल्कुल सही है अगले question के और बढ़ते हैं हमारे मस्तिक में ध्वनी की जो सम्बेदना होती है लगवक कितनी second तक बना होता है तो दोस्तों हमारे मस्तिक में ध्वनी की जो संबाबना होती है 0.1 यानिकी 1 बटे 10 सकेंड तक बनी रहती है हमारे मस्तिक में ध्वनी की संबेदना 1 बटे 10 सकेंड तक बनी रहती है तो आपका option B बिलकुल सही है अगले कोशन के और बढ़ते हैं कि हाली में SBI द्वारा State Bank of India द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार किस बरस तक भारत बिश्व की तिसरी अर्थ विवस्ता बन जाएगा कि हाली में जो हमारे State Bank of India द्वारा एक रिपोर्ट के अनुसार किस बरस तक भारत बिश्व की तिसरी अर्थ विवस्ता बन जाएगा तो 2017 तक बिश्व की तिसरी अर्थ विवस्ता बन जाएगा 2023 की जो अधिर्चता क्या था वो भारत देश ने क्या गया था भारत देश द्वारा क्या गया था तो आपका ऑप्शन भारत जो है बिलकुल सही है अगले कोशन के बढ़ते हैं कि पवदो के कोशी का सरचना अवं विभाजन में कौन सा तत्त जो है आपका उप्योगी होता है पहुद है को कोशी का सरचन विभाजन में आपका जो केलसियम तत्व होता है वह बहुत उपयोगी होता है तो आपका केलसियम जो है सही है अगले कोशन कर वरते हैं अगर कलपन वाच्चा का अगर सब्द रहे तो उसमें दोस्तों पुलरडवट का परियोग करना है तो दोस्तों ये सब्जेक्ट भर्व एग्रिमेंट का कोशन है तो दोस्तों आपका वेर वो बिल्कुल सही हो जाएगा अगले कोशन को वर्टते हैं कि कोपेन के जलबायू वर्गी करन में राजयस्तान के पस्मी चेत्र को इस जलबायू के अंतरगत रखा गया है कोपेन की जलवायू वर्गी करन में राजस्तान के जो पस्मी छेतर को किस जलवायू परकार के अंतरगत रखा गया है तो दोस्तों BW, BW, HW के अंतरगत जो है राजस्तान के पस्मी छेतर को इस जलवायू के अंतरगत रखा गया है तो आपका option C जो है B, BW, HW के अंतरगत नेक्स्ट कोर्शन कर वरते कि अनुवानसिक इंजिनियरिंग अनुमोधन समीती जिनकी अनुमति जो है किसी भी अनुवानसिक रूप से संसोधिद फसलों की खेती के लिए अवसे कजैसे की BT का पास भारत में किस केंद्रियम मंत्रा लेके अधीन होता है अनुवानसिक इंजिनीर जो होता है भारत में किस केंद्रियम मंत्री के अधीन होता है तो परियाबरन एवं बन मंत्री के अधीन होता है फसलों के खेती जो अनुवानसिक इंजिनीर होता है वो परियाबरन एबम बन मंत्रा लेके अधिन होता है तो आपका option B जो है परियाबरन एबम 1 जो है बिलकुल सही है next question कर बढ़ते हैं मोडी लिपी का परियोग किसके बिलेखों में किया जाता है मोडी लिपी का परियोग किसके बिलेखों में किया जाता है तो आपका option मारा आठाओ जो है बिलकुल सही है अगले question के रुबरते हैं अगला जो question है कि सोपान सिरी सोपान जो सिरी है सोपान सिरी की तरह खड़ी ढाल बाली गहरी घाटी को किस नाम से जना जाता है सोपान की तरह कि खड़ी ढाल बाली गाली घाटी को किस नाम से जना जाता है तो महाखड जॉर्ज के नाम से जना जाता है तो आपका option C जो है बिल्कुल सही है सेटोसा सेटोसा दुईप जो है आपका कहाँ पर इस्तित है तो दोस्तो सेटोसा दुईप जो है आपका सिंगापूर में इस्तित है इंद्रा सहानी बनम भारत संग मुकद्वे में सर्बोच नियाले का निर्ना है किस विशे से सम्मन्दित है। अगले कोशन के रवरत है कि भारतिय संभिधान के अनुचेद 162 के सीर्षक के सम्मन्द में कौन सा कथन आपका सही है। अगले कोशन के रवरत है कि हाली में जारी हाली में जारी बैस्विक आतंगबाद सुचकंग 2023 में भारत का कौन सास्तान है। आतंगबाद सुचकंग 2023 में भारत का तेर्मा आस्तान है। तो दोस्तो बिहार दरोगा का मॉडल सेट नमबर टू का वीडियो समप्त होता है। अगर दोस्तो आपको वीडियो हेलफूल लगा हो तब सेर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेड में जल्दी जाहिद।